प्यार बच्चों LGR Study में आप सभी का स्वागत हैं जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि विज्ञान में अभी जो है हम लोग जैव परकरम पढ़ाई कर रहे हैं और जैव परकरम का अल्रेडी एक क्लास हो चुका है आज आपका जैव परकरम का सकेंड क्लास होने वाला है काफी महतपूर्ण चीजे डिसकसन करेंगे तो ध्यान से सीखने समझने कोशिस कीजिएगा चले सुरू करते हैं और हमारा जो आप फर्स्ट टॉपिक है आज का वह है पोशन के आधार पर जीवों के परकार पोशन के आधार पर हम जीवों के परकार परने वाले हैं जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि पोशन जो होते हैं वो दो परकार के होते हैं पोसन कितने परकार के होते हैं, दो परकार के होते हैं, स्वपोसी पोसन और पर पोसी पोसन, तो अब हम लोग पोसन के आधार पर जीवों के परकार पढ़ने वाले हैं, कि आखिर पोसन के आधार पर कितने परकार के जीव होते हैं, तो याद देखेगा कि पोसन के आधार पर दो परकार के जीव होते हैं स्वापोसी और परपोसी तो स्वापोसी किसे कहेंगे तो वह जीव जो अपना भोजन स्वाइंग बना लेता है या फिर स्वाइंग संसलेशित कर लेता है उस जीव को कहते हैं स्वापोसी इसमें आते हरे पेर पौदे और वह जीव जो अपने भोजन के लिए स्वपोसी पर या फिर किसी दूसरे जीव या जीव पर निर्वर होते हुसे कहते हैं पर पोसी देखिए कि पोसन के अधार पर दो परकार होते हैं जीवों के स्वापोसी और परपोसी सबसे पहला जानेंगे कि स्वापोसी किसे कहते हैं तो स्वापोसी याद रखेगा ऐसे जीव जो अपना भोजन स्वैंग संसलेशित करते हैं यानि कि स्वेंग बना लेते हैं उन्हें स्वापोसी कहा जाता है यहां पर बनाना सब्द क्यों नहीं दिया गया है तो याद रखेगा जितने भी स्वापोसी होते हैं वो प्रकास संसलेशन किरिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं और प्रकास संसलेशन किरिया में भोजन संसलेशित किया जाता है तो इसलिए हम संसलेशित करते हैं ठीक है तो इसमें कौन आएंगे भाई हरे पेर पौधे आएंगे हरे पेर पौधे क्या कहा लाएंगे स्वापोसी कहा लाएंगे इसके बाद आपका पर पोसी पर पोसी मतलब सीधा अर्थ इसका है पर मतलब दूसरे अपने पोसन के लिए दूसरे पर जो जीब या फिर जो भी चीजे निर्भर होते हैं उसे पर पोसी कहते हैं तो क्या बोलेंगे परिवासा में ऐसे जीब जो अपना भोजन स्वाइंग जो है या अन सजीब से प्राप्ट करेगा उसे स्वाप्वोसी काते है जैसे कि मनुष्य जानवर पक्षी यह सभी पर पोसी कहलाते हैं मनु से भी अपना भोजन पेर पौधों से लेता है या फिर जीव मचले मुर्गा खसी यह सब पता है आप लोगों को जानवर भी अपने भोजन के लिए दूसरे पनिर बढ़ है तो जितने भी चीजें आप देख पार हैं पेर पौध है को छोड़ कर वो सभी परपोसी है इसके बाद आप चलेंगे अगला टॉपिक परने अभी तक हम लोगों ने भोजन के बारे में बहुत चीज़ सुना कि पोसन के लिए सबसे जिदा महातपूर्ण भोजन है भोजन है तो हमें पता होना चाहिए कि भोजन क्या है तो देखिए भोजन क्या है इसको जब आप अच्छा त्रेका से लिखने की कोशिस किजिएगा तो कुछ ऐसे लिखिएगा लिखिएगा कि वे सभी आवस्यक पदार्थ जो किसी जीव के सरीर में अवसोसित होने के बाद यानि कि पचने के बाद सरीर की रचना करती है तूट फूट की मरमत करती है बिर्दी एबं वि इकास भी करती है और उड़जा उत्पादन तथा जैविक किरियाओं का संचालन आधिकारि करते हैं परन्तु जीव सरीर को कोई हानी नहीं पहुचाते भोजन का लाते हैं तो आपने देखा कि भोजन वह पदार्थ है जो हमारे सरीर का रचना करता है और आप सभी ने सबी तरह के भी पता है जिससे हमारे से तूटफूट का मरमत भी हो जाता है धोन नहीं करेंगे तो हमारे सरीर का बिर्धी नहीं तो आप अगर दस दिन बोजन नहीं करेंगे तो इसी में आपको पता चल जड़ीका है और और विकास तो बिना भोजन का होई नहीं सकता बिरधी और विकास बिरधी वो आपको पता होना चाहिए कि सारी दिक चीजे होते हैं और विकास मांसिक चीजे हम कहले या फिर सारी दिक और मांसिक दोनों को मिला करके विकास करते हैं योगा भोजन के बिना संभव नहीं है उर्जा का उत्पादन भी होता है सही बात है जब भोजन करते हैं तो हमारे सरीर में उर्जा होता है भोजन नहीं करते तो सरीर में उर्जा नहीं होता है आपको दो दिन भोजन नहीं दिया जाए और तीसरा दिन बोला जाए कि आप भर करता है इतना जादा करता है परन्तु जीव शरीर को कोई हानी नहीं पहुंचाता है ऐसे ही प्रदार्थ को भोजन करते हैं इसे प्रदार क्या कहेंगे भोजन कहेंगे लेकिन याद रखेगा मात्रा बहुत ही ज़्यदा महत्पूर्ण होता है मात्रा अगर आप एक लिमिट से भोजन कीजिएगा तो आपके लिए फायदे मन्द होगा लेकिन एक ही बार भाई साब आपने कंट तक खा लिया बहुत ज़्यदा खा लिया तो क्या होगा वो तो आती हमें नहीं करना कोई भी की नहीं करना चाहिए तो भोजन देख लिए आपनेए अब अब लोग समझने वाले हैं कि in एंजाइम क्या होता है एंजाइम कई बार आपने नाम भी सुना होगा तो यह एंजाइम क्या होता है वो समझेगा यह एंजाइम जो है प्रोटीन प्रकिरती के कार्वनिक पदार्थ होते हैं जो प्रोटीन का नाम आपने सुना होगा वो प्रोटीन के जैसा ही होता है तो प् कीबित कोशिका में उत्परेरक काम करता है किसी धी reaction को के गति को बढ़ा देना डियक्षन के गती को क्या कर देना बढ़ा देना जैसे हमारे पेट में भोजन पचता है सभी एंजायम, अगर और अगर सभी एंजायम हमारे पेट में सही मात्रा में नहीं रहेगा, तो जल्दी नहीं पचेगा तो उस टाइम पर हम अगर क्या करते कुछ समस्या आजाती है, तो हम कोई दवा खा लेते भूजन पचने का, तो भूजन पचने की तो उसे एंजाइम कहते हैं। इंजाइम कहते हैं। आप ने देख लिया। हम याक प्रेज़एक कि गती बढ़ जाती है अभी किडिया यानि की रियक्सन की गती बढ़ जाती है उसे उत्प्रिठ कहते है। घ्सक्राइस जैसे कि आगर आग जला रहे हैं चूला में तो आग लख्डी जल रही है दीरे-धीरे जल रही है लेकिन आपने एक हल्का मित्टी की तेल डाल दिया तो मिट्टी तेल जो है डालते ही आपके चूला का आग के जलने का जो गती है नो बढ़ जाएगा और बढ़ा किसके कारण तो मिट्टी के तेल के कारण तो मिट्टी का तेल वहां पर हो गया उत्प्रे रख क्योंकि जलने की जो क्रिया है उसको यह कर दिय है उत्परे रखते हैं इसके बाद कुछ कोश्टेंस करने वाले हैं जो ncrt में दिये गए हैं ncr का पीज 105 देखेंगे तो आपकुछ कुश्टेंस हैं उसको देखने वाले हैं क्योंकि वहां तक हम लोगों इसमें ऑक्सीजन की आवसक्ता पूरी करने में बिसरन क्यों और परियाप्त हैं, आपको पता होना थी केचुवा के बारे में, किसके बारे में, केचुवा के बारे में, केचुवा जो होता है, जिसको आप साधनम बसामने चाली कहते हैं, जो किसान के मित्र भी कालाते हैं, ऐ ठीक है न यह तो केचुवा जो है वह बिश्रन बिधि से सांस लेता है क्योंगि केचुवा को नाक नहीं होता है तो केचुवा अपने त्वचा से सांस लेता है और आपको पूछा को गाते हैं जो अपने द्वारा श्वषण तो केचुवा और भी कही ऐसे जीव हैं जो अपना स्वांस जो है बिशरन बिदी से ले पाता है लेकिन मनुष बिशरन बिदी से नहीं स्वासन कर पाता है वो स्वासन परकरिया से नाक फैफरा इसके यूज करके वो लेता है तो क्यों आखिर हमारे में नहीं होता है तो देखिएगा इसका सही जबाब क्या होगा और कैसे सतिक तरिका से लिखिएगा तो आपके एक्जाम में अच्छा से आपको जो है समझा जाएगा मार्क मिलेगा तो लिखेंगे कि मानब जैसे बहु कोस की जीवों में कार्य हेतू विसेस अंग तथा अंग संस्थान होते हैं सही बात है अलग अलग काम को करने के लिए हमारे सरीर में अलग-अलग अंग है देखने के लिए आख है, सुमने के लिए नाख है, स्वसन द्वार के रूप में भी नाख यूज होता है, चवाने के लिए दात है, और स्वाद के लिए जीव है, काम करने के लिए हाथ है, चलने के लिए पाउ है, मतलब अलग-अलग कान के लिए हमारे सरीर में अलग-अलग अंग बना हुआ है लेकिन जो एक कोस्की जीब होते जो केचुआ होता है वो केवल एक पाइप जैसा होता है इसमें कोई हाथ पायर मुह कान नाथ फैपरा दिल हिड़ दे कुछ नाम की चीज़े नहीं होती है इसमें ठीक है क्योंकि एक ही कोस्की का है तो एक ही कोस्की का में कार्य हेतू यानि कि काम करने के लिए विसेस अंग तथा अंग संस्थान होते हैं, जिन में उर्जा की बहन आवसकता, उर्जा की बहुत आवसकता होती है, अब विसरन किरिया द्वारा ऐसे जीबो में ऑकसिजन सभी अंगो को नहीं पहुँचाई जा सकती, भाई विसरन वि कि हमारे सभी अंगों तक पहुँच सके क्योंकि अंग सरीर के हर भाग में अवस्थित होते हैं सही बात है पुड़े सरीर में अलग-अलग सभी जगव पे कोई अंग है इसलिए बहु कोस कि ये जीवों में बिसरन किरिया द्वारा भोजन का आक्सी करन नहीं हो पाता है अब बिसरन को पचाने के लिए अक्सिजन कहां से आएगा तो हम अगर उपर ही उपर सांस लेते तुचा से खीच करके कुछ ले लेंगे तो वह उक्सिजन उतना अंदर तक नहीं जा पाएगा तो फिर भोजन नहीं पचेगा जिसके कारण शरीर का अंग जो है कारिय नहीं करते है अता मानब जैसे जीवों में ऑक्सिजन की ऑक्सिजन को सरीर के विविन अंगों की को सिकाओं में पहुंचाने है तो एक तंत्र होता है जिसे स्वसंद तंत्र काते हैं और स्वसंद तंत्र के हैल्प से ही हम लोग सांस ले सकते हैं तो अचा के हैल्प से केच्वा जैसे स लोग नहीं ले सकते हैं इसलिए हम इसका करने सकते हैं दूसरी बात है जो केचुवा जो होता उसका त्वचा होता बहुत ही ज्यादा नरम और बहुत ही ज्यादा वह कोमल होता है जिस कारण से उसके सक किया जा सकता हैं अगला महARAथपोर्ण कोशन है कोई कोई ऐस दूसरी सजीब है आप कैसे बताएंगे कि कोई सजीब कोई भी बस्तू सजीब है कि नर्जीब है तो सजीब या नर्जीब का बहुत सारा क्राइटेरिया हम आपको बता चुके हैं तो देखते हैं कि क्या क्या कर सकते हैं आप सजीब नर्जीब के लिए कैसे बता सकते हैं है ना सामाने रूप से उनमें होने वाले गती को देखते हैं किसको देखते हैं गती को देखते हैं यदि बस तु बिना बाहरी सक्ति के गती करते हैं तो उसे सजीब कहते हैं सही बात है गती कर रहा है एक जगा से दूसरी जगा जा रहा है या फिर उसका कोई अंग एक जगा है कि ये काम हो रहा है तो उसे सजीब काते हैं उसे क्या काते हैं सजीब काते हैं यदि कोई बहु कोश की जीव कि सोई हुई अवस्था में है तो भी जो है आनविक गती निरंतर हो रही है सही बात है अगर कोई जीव जो है दोना नहीं बंद होगा जंस लेना नहीं बंद होगा तो यह कोई पैसका फिर यह बाहर से दिखाई नहीं परती तो भी उन्हें गति हो रही होती है, बलट का चलना, शांस का लेना या फिर जो दिल का धृतना बाहर से नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन महसूस तो करते हम तो यह सब गती है असपस्ट है कि गती हमार गती द्वारा समय हम, सजीब तथा निर्जीब बस्तों का निर्धारन कर सकते हैं इतना ही लिखना काफी है आपके लिए इसके बाद अगला कुछन है कि किसी जीव द्वारा किन कच्ची सामगरियों को का उपयोग किया जाता है कोई भी जीव अपने जिन्दगी को चलाने के लिए किस-किस चीजों का उपयोग करता है तो जितने भी चीज़ हम उपयोग करने सब कार्वनिक पदार्थ है सब में कार्वन होते हैं कार्वन भूजन हो या स्वासन हो तो वो सारे कैसे पदार्थ होते हैं, कार्वनिक पदार्थ होते हैं, तो आईए किसकी जिजों का यूज करते हैं, उसका डिठेल ब्याक्ख्यामा आपको देते हैं, लिखिएगा कि जीवधारी में प्रते कोसिकाएं कार्वनिक योगिकों द्वारा निर्मित होती हैं, हमारे कोशिकाओं का जीवन काल निश्चित होता है मतलब फिक्स होता कि यह इतना साल जीवित रहेग़ या फिर 20 साल ये 25 साल हमारे सरीर की जिसके पस्चात जीव की मृत्यु हो जाती है सही बात है और उसके जीवन काल में उसे सभी जैविक किडियाओं को करने के लिए उर्जा की आवसकता होती है जो उसे कार्वनिक योगिकों के बीघटन से प्राप्त होता है अब जब जो भी कार्ज है वो अपने जिंद्गी में करेगा वाज़ा जो भी हमारे सरीर के अंग है वो कुछने कुछ क काम करते जाते हैं तो उसको काम करने के लिए जरूरत तो पर एक नहीं कि परती है और यह कार्वनिक योगिक भोजन का रूप धारन खरते हैं यानि के więc यॉद्धि हैं भोजन के रूप मेंम करते हैं यह कि ऊस्दृ में रूप में करते हैं उसलीreiben प्राप्ति का बाहरीय योगिक बनाते हैं सही बात है उर्जा प्राप्ति जो है का बाहरीयोगिक बनाते हैं मतले उर्जा ले ले लेते हैं फिर हमें योगिक देते हैं जिस परकार हरे पौधे में परकास संसेलेशन के लिए द्वारा ये स्वैंग पोसी जीब भूमी से खनी योग करके ज़ेटिल कार्वनिक प्रकास बनाते हैं करतां करती है क्थ से देखा हम अकची सहामगरी कि रूप में लोग कार्वनिक पदार्थ लेते कौनसा पदार्थ कार्वनिक पदार्थ अगला कुछ नहिंएक जीव के अनुरक्षन के लिए आप किन प्रकर्म मानते हैं यानि कि जीवित राने के लिए डाव किस-किस जैविक किरियां का उपयोगी होना मानते हैं तो बोलेंगे जीव धार्यों द्वारा अन्नेकों किरियाई की जाती है सही बात है जो सजीव है वो अलेकों काम करते हैं जिसे एक बेक्ति का एक अस्थान से दूसरे अस्थान जाना भी एक काम है एक कुत्ते द्वारा रोटी खाना भी काम है ये सबी किरियाएं जीवन से संबनित होती है ठीक है उन्हें जैविक किरियाएं काते हैं जैसे कि गती करना है, पाचन है पाचन मतलब भोजन को पचाना, स्वाचन मतलब सांस लेना, ऑक्सिजन लेना, कारवन रख से छोड़ना परीबहन मतलब हमारे सरीर में बलड का दौरना, ऑक्सिजन का दौरना, ये सबी परीबहन है उत्सर्जन मतलब भूजन करने के बाद जो कच्रा पदार्थ होता है वो मल या मुत्र के रूप में हमें बाहर करना ये उत्सर्जन है और बिर्धी आदी बिर्धी भी करते हैं आदी ये सारे के सारे क्या है तो जैबिक किरियाएं हैं ये सबी किरियाएं जो जीवन को सुचा नहीं चल सकता है ठीक है तो इसलिए से हम जैविक प्रकरम कहेंगे क्या कहेंगे जैविक प्रकरम कहेंगे नेक्स्ट अब हम लोग परने वाले हैं स्वपोसी पोसन जैसा कि आपने देखा था कि दो परकार के होते हैं, स्वपोसी पोशन और पर पोशी पोशन, तो स्वपोसी पोशन को सौट कॉर्ट में परे थे, और पर पोशी पोशन को भी सौट कॉर्ट में परे थे, तो अब हम लोग चलते हैं, डिटेल में पराई करेंगे, स्वपोसी पोशन के बारे में, अगर को हम लोग काते हैं स्वापोसी बतलब देखो बाई परकास संसलेशन एक परकिरिया है जिससे हारे पेर पौधे अपना भोजन बना लेते हैं बिना किसी के हेल्प से तो इसको हम पेर पौधों को हम स्वापोसी काते हैं और इस परकार से भोजन प्राप्त करने की किरिया को स् और पोजिपोषन के लिए सबसे ड payer महातपूर्ण प्रकास संसलेशन है क्या होता है जİस बिधी से पौधा अपना भोजन बनाता है यानि कि परकास संसलेशन भोजन बनाने की एक बीदी है जिस बीदी से पौधा अपना भोजन बनाता है हरे पेर पौधे अपना क्या करते हैं भोजन बनाते हैं इसी को डिटेल में लिखने की कुशिस कीजिएगा तो बोलेगा हरे पेर पौधे, सूर्ज परकास, कारवन डायोकसाइड, जल एबं कलोडो फिल्ड की मदद से अपना भोजन बनाते हैं भोजन बनाने की इस परकेडिया को परकास संसलेशन कहते हैं परकास संसलेशन को एक संपूर्ण रसाइनिक समिकरन के रूप में इस परकार बैक्त किया जा सकता है अगर परकास संसलेशन को रसाइनिक समिकरन के रूप में बैक्त करने के लिए बोले तो आप ऐसे बोलेंगे देखे, परकास अंसलेसन में सबसे पहले पौधा को जरूरी पढ़ता है कारवन डायोकसाइड जो बाइव बननल से उले लेता है इसके बाद जल की जरूरत पढ़ती है जो जल ह2O पिर्थ्वी से ले लेता है जल के हंप से क्लोरोफिल की भी जरूरत पड़ती है तो क्लोरोफिल पत्ती में पाई जाती है क्लोरोफिल कहां पाई जाती है पत्ती में और पत्ती का रंग क्लोरोफिल के कारण ही हरा होता है और उसको जरूरी पड़ता है सूर्ज का परकास तो ये एक, दो, तीन, चार चार चीज उसको जरूरी पड़ा, और खनी जलबन भी तो खनी जलबन तो इसे जल के साथ आ जाता है, ठीक है, मुकुर्पसी यह चार चीज़ परती है, अब इस चारों के help से वो दो चीज़ बनाता है, एक तीन चीज़ बनाता है, एक चीज़ तो बनाता है गुलकोँच, द टो वही पेरपाधे के द्वारा दिये गए गया भी तो यह है रासाइनिक समिकरन जिससे आप परकास संसलेशन की किलिया को क्या कर सकते हैं दिखा सकते हैं सनसलेशन क्या है परकास संसलेशन सेआप क्या समझते हैं यह काते हैं यह कोई कोशन पूछे तो आपको सेम से लेते हैं पहते कलोड़ोफिल पत्ती से साथरीमा साम में तो में पूछेगा कि का संसिलेशन को इसी तरह से बताना होगा ठीक है अब है प्रकास संसलेशन का महत्पूर भाई सहाब प्रकास संसलेशन मानव जीवन के लिए बहुत ही ज़्यदा महत्पूर्ण है क्यों क्योंकि अगर प्रकास संसलेशन नहीं होगा तो पौधे का भोजन नहीं बनेगा तो पौधे ऑक्सी सोघन के अवाशक है साथ ही यह संपुर्ण स्रिष्टी के लिए भी आवस्यक है सः ही बात है प्रकास संसलेशन पौधा के जीवन की लिए तो जरूरी है है क्यो tv रिखर संसलेशन नहीं होगा तो पौधा को गुलकोज नहीं मिलेगा और फिर पौधे क्या हो जाएंगे वही सुख जाएंगे तो पौधा के जीवन के लिए तो जरूरी है और साथ ही साथ याद रखिएगा कि मनुस्य के लिए भी बहुत ही ज़्यदा जरूरी है क्यों क्यों कि पौधे परकास संसलेशन द्वारा ऑक्सीजन गैस मुक्त करती है यानि कि पायो मनुल में छोड़ती है जो जीवन का आधार है सहीं बात है अक्सीजन के बिना जिन्दगी है ही नहीं आप सोची नहीं सकते दो मिनट भी आब बिना जीवन संभव नहीं है देख सकते इतना भरा महत पूर्ण चीज है ठीक है हम परकास अंसलेशन किरिया का जो रासाइनिक समी करने उसमें एक चीज डिस्कसन करना भोल गए तो उसको करी देते हैं याद रखिएगा कि परकास अंसलेशन किरिया के लिए पौधा को कार्बन डायोकसाइड जो है उसके चो अनू चाहिए कार्बन डायोकसाइड के कितने अनू चाहिए चो अनू एकजाम में पूछेगा कि कार्बन डायोकसाइड के कितने अनू यूज करते हैं पौधा चो अनू और जल के कितने अ अनु बनते हैं यहां पर कुछ भी नई तो क्या है एक है पुमपंच के एक अनु बनते हैं गुमपंच का शुत्र भी आप यहां से यादर रख लिएगा और किंच ** धूल मौश्अ है तो रिकान परकित होते हैं अर् आकसीजनские केवल ओ लिखा है तो ऑक्षिजन तत्व ओ टू लिखा है तो ऑक्षिजन गैस ठीक अगर ओस lnck लिखा है तो ओजोन गैस पर्कास अंसलेशन में ऑक्सीजन की कितने आनू बंते चौन बंते और जल के भी च्रानू बंते हैं यह आप आप याद रखेगा हमने discussion कर दिया ताकि आपको इसकी भी जानकारी जो है मिल जाए ठीक अब यह आपने देखे लिया कि हमारे लिए कितना ज़्यदा जिरूरी है परकास संसलेशन अब बरेंगे आगे और परकास संसलेशन के समय कौन-कौन सी घटनाएं घटती है उसके बार करती है कलोडोफिल सोख लेती है उर्जा को क्या कर लेती है सोख लेती है बीना अगर जिस दिन सूर्ज नहीं उगेगा समझ लेजेगा उस दिन पौधा का भोजन नहीं बना क्योंकि बीना सूर्ज के परकास का पौधा का भोजन बन ही नहीं सकता है अगर आप किसी पौध पर जाएगा आपके घर के आसपास अगर कहीं घास है तो उस घास पर एक इटा डाल दीजेगा और फिर इसी इटा को दस दिन के बाद हटाईएगा ठीक है हटाईएगा तो आपको पता चलेगा कि इटा की नीचे का जो घास है वो पीला परचुका है क्या पर चुगा पीला क्यों पीला पर गया सब कुछ तो मिली रहा था लेकिन सूर्ज का परकास नहीं मिल रहा था इसी कारण से उसका भोज़न नहीं बर पाया और वो पिला पर गया ठीक है ये प्रैक्टिकल करके देखिएगा आप इसके बाद आहां तो जो परकास उर्जा है वो कौन लेता है तो कलोडोफिल सोख लेता है दूसरा क्या कि सौर उर्जा का रासानिक उर्जा में रूपांत्रन भी वहाँ पर होता है सौर उर्जा को बदल दिया जाता है रासानिक उर्जा में तीसरा जल अनुओ का H2 और O2 मे आप घटन हो जाता है तूट जाता है कारबन डाकसाइड से गुलकोज बनता है ये सारी के सारे चीजे होती है प्रकास संसलेशन के टाइम पर ठीक ये प्रकास संसलेशन आपने देख लिया आप समझेंगे रंद्र क्या एस्टो माटा कहते इसको रंद्र या स्टो माठा रंद्र क्या होता है तेरा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा मान लेजिए कि यह कोई पत्ती है किसी पेर का क्या है पत्ती है हमें तो बनाने नहीं आता फिर भी मैं बनाने कोशिश करता हूं माले जी ये किसी पेल का क्या पत्ती है पत्ती पर जो है छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं पत्ती पर क्या पाए जाते हैं छोटे छोटे अरंत छिद्र पाए जाते हैं उसे ही रंद्र कहते हैं उसे क्या कहते हैं रंद्र कहते हैं तो आप बोलेंगे कि ये रंद्र है इस और उक्षिजन क्या किया छोड़ा ठीक है और जल को भी पौधा इसी रंद्र यानि की छिद्र से बाहर निकालता है जो जल बचता इसके भूजन के बाद उस जल को भी इसी छिद्र से बाहर निकालता है तो रंद्र आपने समझ लिया हम रंद्र को कैसे परिभासित करेंगे अगर खुला होता है छेद तो गैस का बीन में होता है यानि की कारबांड लेता है चोड़ता है तथा वास पोथ सरजन यानि की जल को भाप के रूप में निकालता है ठीक है इसमें सहायक होते हैं उसे रंद्र काते हैं उसे क्या काते हैं रंद्र काते हैं रंद्र आपने समझ रचना के बारे में रचना भी देख लेजे पहले अगर रंद्र की रचना एवं किरिया को लिखने के लिए बोलेगा तो पहले आप ऐसा बनाएंगे और फिर उसके बारे में इसके काम करने के के style को लिखेंगे काम काने के style क्या करेंगे लिखेंगे तो रंद्र देखने में कुछ ऐसा हौता है कि जो आपको दिखाई देरा चाहिछा है यहuciones कि बंदम बिकोये में के दिखाए गए बंदम कि इसके बीच का गाप कम हो गाज और ये खुला रंद्र है इसके बीच का गाप जैदा हो नहीं होगा सुनि पूरा दिखेगा यहां पर देखो यहां पर हो यह वाला अस्थान खुबा भब छाह गया और अगर हट गया तो खुड़ा है रंद्र किसे कहते हैं यह जो चिद्रहई से ही रंद्र कहते हैं रंद्र कहते हैं इसके बाद जो हरा हरा वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा हरित लवक ठीक तो यह 3-4-5 इसके नाम जिरूर लिखे दिजिए जीवकि एक किस अंका क्या नाम है अब ये काम कैसी करती हैं पतियों की सथा पर अब रंड्रों को चारो से दो कोषिका हैं छो घेरे हुई हैं जिन्हें द्वारकोषिका आते हैं देखिलिजिये द्वार कोशिका बोला गया यह कोशिकाएं रंदर के खुलने या बंद होने के लिए उत्तरदाई है और द्वार कोशिका के कारण ही रंदर खुलता है या बंद होता है ठीक है जब द्वार कोशिका में जल अंदर जाता है तो वह फुल जाती है सही बात है जिससे छिद्र खुल जात होता है और जब द्वार को सिकाएं सिकुर्ती है तो बंद हो जाती है सिकुलेगी तो क्या हो जाएगी बंद हो जाएगी तो इस तरीका से रंद्र जो है कार्य करती है यह आप क्या करेंगे याद रखने की कोशिस करेंगे अब विसम पोशी पोशन परना है ठीक है तो देखत से हिए हरे पेर पौधे अपना भोजन बनाते हैं इसलिए उसको सुआ पोसी आते हैं अब विशंपोसीपोसन में हरे पेरपूदे को छोड़ करके बानगी कर सभी जीव आते हैं तो विसंपोसी पोषण में क्या क्या ज़रूरी है कैसे कैसे बोजन का पाँचन होता है वो सब हमें क्या करना है परहाई करना है और विसंपोसी पोषण किसे तो आ'T thunder या सबसे फर्स्ट कोशन यहां पर आमें पढ़ना होगा कि जीव अपना बोजन कैसे करते हैं जीव अपना पोशन कैसे करते हैं जो कोई भी जीव है वह अपना पोशन कैसे करते हैं तो इसका सही उत्तर क्या होगा देखने की कोशिस कीजिए एक कोश्किये जीव में पोशन पाले पुछले परहेंगे फिर दूई को जिव bien trust की तो यह के एक कोज्कय जीव अपनागो जन कि संकूर्ण सता से ले सकते हैं जैसे की आमीबा और पारा नां मीसियम यह अपने पूरे सरी के help से भोजन को अवसोसित कर लेता है लेकिन हम लोगों में क्या है कि भोजन को मुह से ही ले सकते हैं मुह में डालेंगे फिर वो कंठ होते हुए पेट में जाएगा ठीक है अथा जाकर उसका पाचन होगा लेकिन अमीबा में ऐसा नहीं होता वो अपने पूरे सरीर के help से भो आएं अमीबा में पोशन यानि कि अमीबा अपना भोजन कैसे ग्रहन करता है उसको अगर चित्र द्वारा समझाने के लिए बोलेगा तो आप ऐसे समझाएंगे और इसमें इस चीज़ेंगे तो बेटर होगा क्या होता है सबसे पहले देख लिए भोजन है खाद पदार्स म तो यह अमीबा के आज़ पास अगर भोजन आता है तो यह अपने आपके शरीर को ऐसे बनाता अथा कि वो भोजन अंदर चला जाए तो फरस्ट इस टेप में ऐसा है सकेंड इस्टेप में देखिए यह अपने शरीर को हलका इधर नमरा लिया और भोजन को अंदर फशा लि फाइनली भोजन को क्या कर लिया खीछ लिया और फिर उसका पाचन करेगा अंद्रमिजा करके उठीक है इसी को आप देहेंगे भोजन को अपने पाधाव की सहायता ने लेता है नहीं पाधाव के सहायता से खाद रिक्तिका में भेजता है खाद रिक्तिका में जटिल पदार्थ का भी घटन सरल पदार्थ में किया जाता है इसको सरल छोटे छोटे टोड़ों में तोरा जाता है और बचा हुआ और पच्च कोशिका की सता की ओड़ गती करता है अगर जो चीज नहीं पचा उसको बाह यार निस्कासित कर दिया जाता है याने कि निकाल दिया जाता है ठीक है जैसे हम लोग विना पच्छेवर पजार्थ को बाहर निकालता है यह तो एक कोस के जीब में आपने देख लिया कि पोशन कैसे होता है अब हम लोग जो है पैरा मीशियम में पोशन कैसे होता है इसके ब मिलते हैं फिर हम अगले क्लास में और इससे आगे के चीज़ों को हम लोग अगले क्लास में क्या करेंगे डिसकतर करेंगे थैंक यू सो माच गुड़ बाई टेक केर